Hello hip hop listeners, तो कैसे हो आप लोग। तो भाइयों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ इक्का के बारे में। तो भाइयों रिसेंटली जो अभी ट्रैक आया है बाजरे दा सिट्टा, उसके प्रमोशन के लिए एक इंस्टा लाइव हुआ था जिसमें इक्का भी थे और उस लाइव में उन्होंने बताया कि वो अभी उनकी नेक्स्ट एल्बम के ऊपर वर्क कर रहे हैं और अभी उनका राइटिंग सेशन चल रहा है। तो नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ता है। तो अब मैं बात करने वाला हूँ डीनो जेम्स के बारे में। तो भाइयों डीनो जेम्स की तरफ से एक सरप्राइज आ चुका है और उन्होंने एक सरप्राइज ई पी की अनाउंसमेंट कर दिया है और ई पी का नेम है फील है कि नहीं, और दो दिन बाद ये ई पी ड्रॉप होने वाली है नाइनटीन्थ को। अभी इस ई पी में कितने ट्रैक्स होने वाले हैं इसकी भी कुछ अपडेट नहीं है, अभी सिर्फ इसका ऑफिशियल पोस्टर आउट हुआ है और साथ में ये पता चला है कि ये सोनी म्यूजिक से देखने को मिलेगी। तो मेरे हिसाब से कल शाम तक इसकी ट्रैक लिस्ट भी देखने को मिल जाएगी। तो जैसे ही आती है मैं आप लोग को बता दूंगा। बाकी आप लोग का क्या कहना है सरप्राइज के बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में बता दो। नेक्स्ट अपडेट जो है वो सिकंदर कालो की साइड से है। तो भाइयों सिकंदर कालो का भी एक ट्रैक ड्रॉप हो चुका है जिसका नाम है जट बॉय और पोस्टर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और सिकंदर कालो ने इसके साथ ये भी बताया है कि ये जो ट्रैक है ये टू थाउजेंड सिक्सटीन का है, उसी टाइम पे उन्होंने ये लिखा और रिकॉर्ड करा था। तो ऑलमोस्ट पाँच साल बाद उन्होंने ये ट्रैक को रिलीज़ करा है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो जाके चेक कर सकते हो ये ट्रैक, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो सैंतालीस के साइड से है। तो भाई स्पॉटिफाई पे सैंतालीस के हंड्रेड के फॉलोअर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो raga की तरफ से है। तो भाई raga ने अपने इंस्टा पे एक स्निपेट डाला था उनके अपकमिंग ट्रैक का, जो कि कुछ ऐसा था, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो।
Uzi मेरे पास I have no target. You know what I did. Shit. You know what I'm saying? Yeah, नया साल twenty twenty-one.
तो देखते हैं कब तक ये ट्रैक ड्रॉप होता है, जैसे ही कुछ अपडेट आती है मैं आप तक पहुंचा दूंगा। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो सोनी म्यूजिक से आ रही है। तो भाई सोनी म्यूजिक और आर्टिस्तान से एक ट्रैक आने वाला है जिसका नाम है डिफरेंट ओपिनियन बाय मनिस्तान और इनके पहले भी ट्रैक्स ड्रॉप हो चुके हैं। तो कल आप लोग को ये गाना देखने को मिल जाएगा और जहां तक मुझे पता है कि ये आर्टिस्तान के यूट्यूब चैनल से ड्रॉप होगा। नेक्स्ट अपडेट जो है वो जीवन की साइड से है और जीवन की तरफ से कुछ स्टोरीज I है और उन स्टोरीज में वो बात करते हैं bohemia पाजी के बारे में और उन्होंने कुछ ऐसा लिखा हुआ है, मेरा गुरु ही सगा नहीं किसी का तो मैं क्यों उसका सगा बनूं, I am unfollowing him. और टैग करा उन्होंने bohemia को और साथ में raftaar को नीचे टैग करा हुआ है और लिखा है love Raftaar he is real. इसके बाद से वो एक क्लिप शेयर करते हैं जो कि bohemia के इंटरव्यू किया, जिसकी मैंने आप लोग को कल अपडेट भी दी थी, जिसमें हनी सिंह की तारीफ करी है bohemia पाजी ने। तो जीवन उस क्लिप को शेयर करते हुए कुछ ऐसा लिखता है, यही रिस्पेक्ट करते हो सर आप, शुक्र मनाओ अभी भी आप करके बोल रहा हूँ। इसके बाद से वो लिखते हैं, इन लेबलों को चाहिए जमाई जिससे करेंगे कमाई तभी रखते स्वयंवर। तो अब मैं आप लोग को शॉर्ट में बता देता हूँ कि जीवन ने अनफॉलो क्यों करा bohemia को और इतना गुस्सा होने का रीज़न क्या है। तो पहले तो आप लोग ये क्लिप देख लो जो कि काफ़ी साल पुरानी है और उस टाइम पे हनी सिंह को क्या कहा था bohemia पाजी ने।
Rap coming out of India, man. I'm, I'm really disappointed. I'm really disappointed, bro. I'm really disappointed. I've been, I've been Hearing some crappy ass shit coming out. Weak ass fucking bullshit. Niggas think it's rap. That ain't rap, bro. That's bullshit. My, my homies, my homies in California laugh at your ass, man. Don't make that shit, bro. My homies, मेरे अपने दोस्त हंसते हैं, गोरे काले मैक्सिकन तुम पे हंसते हैं। ऐसे रैप मत बनाओ, बेइज्जती करा रहे हो दुनिया में, तुम देसियों की बेइज्जती करा रहे हो, लानत है। That's not rap.
और अभी जो उनका इंटरव्यू आया है उसमें उन्होंने कुछ और चीज़ कही है और तारीफ़ करी है उन्होंने हनी सिंह की। तो यही चीज़ जो है वो शायद जीवन को सही नहीं लगी है। अब आप लोग का इस चीज़ के बारे में क्या कहना है नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और यहाँ पे मेरा बिल्कुल भी इरादा नहीं है कि जो पुरानी कंट्रोवर्सीज़ हैं उनको मैं वापस से रिवाइव कर दूँ। और ये चीज़ मैं आप लोग को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी जो स्टोरीज़ आ रही है वो उन कंट्रोवर्सीज से रिलेटेड है, और अगर मैं वो कंट्रोवर्सीज आप लोग को एक्सप्लेन नहीं करूँगा तो आप लोग को ये वाली स्टोरीज़ नहीं समझ आएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पे कि आप लोग न्यूट्रल रहोगे। तो इसी के साथ मैं यहाँ पे वीडियो को एंड करता हूँ और मिलता हूँ आप लोगों से अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।